कि if the A has three element and set B three four, यानी इसके अंदर, then the finding the element of in A cross B, ठीक है। तो पहले तो हम ये देखेंगे भाई एक तो ए सेट है उसके अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट थ्री है, दूसरे के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट कितने भाई थ्री तो हैं, इसने बोला नहीं है लेकिन ये चुप बैठा है, इसका मतलब ये नहीं कि इसके पास कुछ भी नहीं है। इसके अंदर जाके अंदर जाके देखेंगे इसके मन में, भाई इसके मन में देखो तीन आदमी बैठे हुए हैं, तीनों को पकड़ेंगे, बस यही बात है। अब देखिएगा कि ए सॉल्यूशन में क्या भाई कि यहाँ से दिया हुआ तो क्या है भाई कि, कि भाई कि, कितने हैं कि सेट ए हैज थ्री एलिमेंट्स, तो इसका मतलब देखिएगा कि क्या है कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स यहाँ से एन ए कितना हो गया भाई थ्री आ गया भाई, ठीक है। इसी प्रकार कि इसी में देखिएगा कि सेट बी हैज, बी के पास क्या है, सेट बी क्या है अपने पास जो सेट बी है उसमें कितने हैं कि वन, यहाँ से थ्री फोर और फाइव है, ठीक है जी, यहाँ पे। तो इसके पास बी सेट के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने होंगे, तो यहाँ से कि number of elements in set N equal to कितना है भाई, यहाँ से अपने पास देखिएगा कि ये भी थ्री है, तो यहाँ से देखिएगा कि number of element in Cartesian product, ठीक है, वो क्या होगा, ठीक है। तो इसको देखिएगा कि क्या लिखेंगे कि number of elements in A cross B equal to क्या आएगा एन ए क्रॉस बी, ठीक है। अब ये क्या होगा भाई, यहाँ से एन क्रॉस ए का फॉर्मूला हम जानते हैं भाई क्या होता है, number of element A multiply number of element B. तो यहाँ से ए के अंदर थ्री है, इसके अंदर थ्री है, तो टोटल Cartesian Product के अंदर एलिमेंट्स कितने आए भाई नाइन।